पाकिस्तान में जहां एक तरफ एकनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं तो दूसरी और पॉलिटिकल क्राइसिस के चलते देश सुलग रहा है। 9 माई को पाकिस्तान की पूफ प्रधान मंतरी इमरान खान की अरेस को 11 माई को पाकिस्तान की सुप्रीम कोट ने गैर कानूनी करार दिया जिसके बाद इमरान को रिहा कर दिया गया था। इमर्जेंसी की और बढ़ रहा है। इसी बीच इमरान खान की गिरफतारी को कई पाकिस्तानी विशलेशक चीन के विदेश मंतरी की यात्रा से जोड़कर देख रहे हैं। पाकिस्तान के जीयो न्यूस के अनुसार 11 मई को इमरान खान की रिहाई के बाद शहबाज शरीफ क्याबिनेट की मीटिंग हुई। इस मीटिंग में कई मंतरीों ने प्रधान मंतरी शहबाज शरीफ से मुलक में इमर्जेंसी लगाने की सिफारिच की। वही शुक्रवार यानि 12 मई को इमरान को जमानत मिलने से कुछ देर पहले भी शहबाज शरीफ ने क्याबिनेट मीटिंग की थी जहां शहबाज शरीफ इमरान खान पर जम कर बरसे। इसी भी सत्ता रूड गडबंदन में शामिल जमाते इसलामी की चीफ मौलाना फजल और रह्मान ने एलान किया कि वो 15 मई से सुप्रीम कोड के सामने धरना प्रदर्शन करेंगे। बिटाई करने के बाद इम्रान को गिरफतार कर लिया। हाला कि पाकिस्तान के ग्रह मंत्री राणा सना उल्ला के अनुसार पूर्विप्रधान मंत्री को अलकादे ट्रस्ट केस में गिरफतार किया गया है। प्रदर्शन कारियों की पूलिस से जड़ब हुई और उन्होंने रेडियो पाकिस्तान की इमारत समेथ पिशावर की कई इमारतों में आग लगा दी। पाकिस्तान की सेना को कभी पसंद करने वाली अवाम आज उन्हीं के खिलाफ सड़कों पर उतर गई है। इसलामबाद से लेकर खैबर प्रक्तुनवा तक पूरे पाकिस्तान में तबाही जारी है। सेन्य ठिकानों तक को जुला कर खाक कर दिया है। सेना के ठिकानों पर हमला किये जा रहे हैं। लोग पत्थर डंडे और मशालों से हमले कर रहे हैं तो पुलिस आसु गैस रबर बुलेट और असॉल्ट राइफल का इस्तमाल कर रही है। आपको बता दें कि इमरान खान को इसलामबाद के हाई कोर्ट से 9 माई को गिरफतार कर लिया गया था। वहीं 10 माई को पाक के पूर्वु विदेश मंतरी शाह महसूद कुरेशी को भी गिरफतार कर लिया गया। साथ ही PTI लीडर फवाज चौधरी समेर पाथी के करीब 1909 कारेकरतों को हिरासत में लिया गया। इमरान की गिरफतारी के बाद इमरान के समर्थकों ने देश में जगा जगा प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कारियों ने सरकारी कारेयालों सेना के ओफिस समेथ कई जगहा पर आगजनी और तोड़फोर की जिसके बाद सुरक्षा बलों के साथ जड़प में आठ लोगों की मौत हो गई है और करीब 300 से ज्यादर लोग जखमी हो गए। कराची पेशावर, इसलामबाद, रावल पिंटी जैसे बड़े शहरों में कुहराम मचा चारों तरफ आग ही आग नजर आई। चीन के विदेश मंतरी किंगंग अभी हाली में पाकिस्तान की यात्रा पर पहुँचे थे। जहां किंगं ने एक बयान दिया जिसे लेकर विवाध हो गया। किंगंग ने कहा स्थिर्था विकास का धार है एक पडोसी और मित्र के नाते हम पूरी इमानदारी से आशा करते हैं कि पाकिस्तान में राजनीतिक ताकते आम राय बनाएंगी और स्थिर्था को बरकरार रखेंगी साथ ही ज्यादा प्रभावी तरीके से घरेलू और विदेशी चुनोतियों का समधान किया जाएगा गौरतलब है कि चीन के विदेश मंत्री के बाद रक्षा मंत्री भी पाकिस्तान पहुँचे थे और उन्होंने CPIC में हो रही देरी पर नाखुशी जताई थी जिसके बाद पाकिस्तानी विशलेशकों का कहना है कि यह चीन की नीती नहीं रही है कि वे किसी देश के आंतरिक मामलोग में हस्तक शेप करें उनका कहना है कि अगर चीन ऐसा बयान देता है तो यह दर्शाता है कि हमारा देश किस तरहा के तुफान का सामना कर रहा है गौरतलब है कि चीन के विदेश मंत्री केस लामबाद से स्पधेश जाते ही पाकिस्तान में इमरान खान के खिलाफ आक्शन शुरू हो गया अलकादे ट्रस घुटाले में पूर्व पाकिस्तानी पीम इमरान खान की गिरफतारी को लेकर पीटी आई ने सुप्रीम कोड में याचिका दायर की थी जिसके बाद 11 मई को याचिका पर सुनवाई करते हुए पाकिस्तान की सुप्रीम कोड ने इसे गैर कानूनी ठराया है चीफ जस्टिस उमर अत्ता बंदियाल के अध्यक्षता में हुई सुनवाई में कोड ने इमरान की गिरफतारी पर नराजगी जताई कोड ने आगे फटकार लगाते हुए कहा कि इमरान खान को इसलामबाद हाई कोड के परीसर से गिरफतार करके अदालत की प्रतिष्ठा को ठेस पहुचाई गई है सुनवाई के दुरान चीफ जस्टिस बंदियाल ने कहा कि कोड में भैका महौल बन गया है कोड ने एनेबी से पूछा है कि कोड से कैसे किसी को गिरफतार किया जा सकता है आपको बता देगी से पहले इसलामबाद हाई कोड ने इमरान की एरेस्ट को लीगल बताया था जिसके बाद पीटी आई सुप्रीम कोड पहुची इम्रान खान की रिहाई के आदेश के बाद पाकिस्तान की सूचना मंत्री मरियम औरंग्जेव ने इम्रान खान की गिरफारी पर बड़ा बयान दिया है उन्होंने सुप्रीम कोट को पूर्व पीम इमरान खान को रिहा करने पर आग जनी और जजों के घरों में आग लगाने की धमकी दे दी PMLN नेता मरियम ने एक प्रेस कॉंफरेंस को संबोधित करते हुए कहा कि PTI समर्थकों के विरोध प्रदर्शन में शामिल सशस्त्र प्रदर्शन कारियों और आतंगवादियों ने देश और राज्य की संपत्यों पर हमला किया है मरियम ने सुप्रीम कोट पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि ऐसा लगता है जैसे हाई कोट एक अप्राधी आतंगवादी और सशस्त्र समू का नेतरित्व कराने वाले एक गैंस्टर को राहत दे रहा है उन्होंने कहा कि पहले भी कई PMLN नेताओं को गिरफतार किया गया था लेकिन किसी ने भी कभी कोई सवाल नहीं उठाया था इस पूरे मामले में मरियम नवाज शरीफ ने भी इमरान खान की रिहाई वाले आदेश पर सवाल उठाया उन्होंने कहा कि कोर्ट ने क्रिमिनल को छोड़ दिया है मुझे लगता है कि जज को भी PTI जॉइन कर लेनी चाहिए पाकिस्तान की सियासत में यू तो एक इतिहास ये भी रहा है कि किसी भी प्रधान मंत्री ने पाकिस्तान में अपना कारेकाल पूरा नहीं किया है लेकिन आज हलात कुछ ऐसे हैं पाकिस्तान के कि वहां की जनता इतिहास में पहली बार सेना का पुर्जोर विरोध करती दिख रही है दरसल पाक में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी व्रधानमंत्री की गिरफतारी के बाद पाकिस्तानी अवाम ने सेना के बड़े बड़े अधिकारियों के घरों और दफ्तरों के अलावा सरकारी और प्राइविट बिल्डिंग्स को भी फूग दिया और जम कर तोड़ फोड़ हुआ हुआ हुआ